गुद मॉनिंग स्टुडेंट्स आज के वीडियो लेक्चर में हम आई उपी एसी नोमनक्लेचर पढ़ने जा रहे हैं तीन टाइप के कंपाउंड का तीन टाइप के कंपाउंड का एक हम पढ़ेंगे ब्रिज्ड कंपाउंड ठीक है दोसरा हम पढ़ेंगे फ्योज्ड कंपाउंड और तीसरा हम करेंगे स्पाइरो कंपाउंड ब्रिज्ड फ्यूज्ड और स्पाइरो कंपाउंड देखना ये तीनों के तीनों कंपाउंड बा बाइसाइकलिक कंपाउंड को तीन केटेगरी में क्लासिफाई कर सकता हूं एक केटेगरी फ्यूज कंपाउंड की होगी दूसरी केटेगरी ब्रिज्ट कंपाउंड की होगी और तीसरी केटेगरी स्पाइरो कंपाउंड की होगी ठीक है fuse compound वो compound होंगे जिन में दो ring या दो से ज़्यादा ring fuse होंगी ठीक है दो ring fuse होंगी और उन दो ring के बीच में जब दो ही atom common होंगे दो ही atom common होंगे bridge compound में जब दो ring fuse होंगी जब दो ring fuse होंगी तो उन के बीच में दो से ज़्यादा atom common होंगे more than two atom और spiro compound में जब दो ring fuse होंगी, जब दो ring fuse होंगी तो सिर्फ एक ही atom common होगा, एक ही atom common होगा, example देखना, मैं fuse compound के example लिखता हूँ ये, decaline कहते हैं इसको, देखो, एक ring, इसको छुपा लूँ तो एक ring ये है, एक ring ये है, ठीक है, इन दोनों के ring के बीच में एक ये carbon atom और एक ये carbon atom common है, जो इस ring में भी आ रहे हैं, और इस ring में भी आ रहे हैं, ब्रीज compound को देखना, ब्रीज का example लेता हूँ, मैं नोर बोरेन, नोर बोरेन का example लेता हूँ, ये नोर बोरेन है, देखना, ये नोर बोरेन है, इसको आप ऐसे भी लिखते हैं, इसको आप ऐसे भी लिखते हैं, ठीक है, देखो ये दो ring है, एक ring ये है, ठीक है, और दूसरी तरी रिंग यह और इन दोनों रिंग बीच में, एक, दो, तीन, यह तीन ओम को मनें ठीक है। अच्छा मैंtenum compound का एक्जाम्पल लेत हूँ, spiral compound का एक्जाम्पल लेता हूँ मैं यह। देखना, एक रिंग ये है, ठीक है, दूसरी रिंग ये है, और इन दोनों रिंग के बीच में एक ये अटम को मन है, तो इस तरीके से हम तीन केटेगरी बना सकते हैं, बाइसाइकलिक कंपाउंड्स की, फ्यूजड, ब्रिजड और स्पायरो, इन तीनों का ही, हमें आज नॉम ये जो कंपाउंड्स का नोमन क्लीचर पढ़ रहें, ये जो कंपाउंड्स होते हैं, ये प्लैनर नहीं होते हैं, ठीक है, ये जो कंपाउंड्स होते हैं, प्लैनर नहीं होते हैं, सबसे पहले हम ब्रिजड कंपाउंड्स के नोमन क्लीचर पर चलते हैं, देखना, वाला जो कार्बन है ब्रिजएड वाला जो कार्बन है वहां से नम्बरिंग स्टार्ट होगी ठीक है ब्रिजएड कार्बन कुन सा होता है देखो जैसे यह एक्जाम्पल है यह जो कार्बन यह कार्बन जो दोनों रिंग को जोड़ रहे हैं और कोमन है उसको कहते हैं ब्रिज प्रिजए ड़िए कार्बन करते हैं ठीक है तो क्या करना है ब्रिजएड वाले कार्बन से numbering श्टार्ट करनी है यानि यहां से अप numbering करोगे और दूसरा रूल क्या कहता है longest route को follow करते हुए दूसरे bridge-aid कारबन तक पहुंचना है, बात समझें, देखो, यहां से नम्मरिंग स्टार्ट के 1, और फिर लोंगेस टूट, को फोलो करते हो, यहां तक पहुंचें, दूसरे ब्रीज अड तक, ठीक है, देखना एक बार, यहां से नम्मरिंग करता हो, देखना 1, 2, 3, 4, चाहिदर से देखना, 1, 2, 3, 3,4 5,6 और यह 7 ब्रिज वाला जो कार्बन उसको 7 ठीक है अब देखना उसके बाद क्या करना है नाम देखो कैसे लिखा, यह दो रिंग है यहाँ पर तो बाई साइकलो लिखा, ठीक है, उसके बाद क्या करना है, कि एक ब्रेकेट लगाना है, square bracket और उस square bracket में, देखने एक बार, इस साइड आये थे तो दो कार्बन इधर है, इस साइड आये तो दो कार्बन इधर है, और ए एक Carbon ये ब्रीज पर इन सबी को क्या करना है? इन सबी को एक स्क्वार bracket में Descending Order में लिखनाइ कि 2 2 1 देखो दो इधर हैं दो इधर हैं एक इस Bridge पर इसक्वा आध기는 इन्क्लूड से ब्रीज बलत वालों को इंक्लूड नहीं करना यहां प्रैकेट में ridge대 वालों को इंक्लूड नहीं करना, दो इधर, दो इधर, एक उपर हो गई, ठीक है, अब टोटल देखो, टोटल एटम कितने साथ, तो साथ कार्बन है तो इसको मैं क्या लिखूंगा, हटेईन, टोटल एटम साथ है तो इसको लिखूंगा, हैपेटेन, ठीक है, तो बाइ साइक्लो दो के लिए फिर एक ब्रैकिट लगाया ब्रैकिट में ब्रैकिट में नंबर ओफ कार्बन को डिसेंडिंग ओडर में लिखो ब्रैकिट में नंबर ओफ कार्बन दो इधर दो इधर एक उपर वाला ब्रीज एड को इंक्लूड नहीं करना ठीक है देखना अगले एक्जांपल जैस ओर दो ही उपर फ्रिजड पहें तो बा और साइक्लों क्वी देंगे टू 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 क्यूंकि इधर भी दूँन कई और टेर्फीडों और टोटल आथ है तो अंस थी के है कि अ कि смог को देखना इसी में ही मैं एकजामपल लिता हूं Ron का इसका नॉमन्क्लेचर भी ब्रीज्ज्च की तरह ही होगा देसे मैंने इस overdose mane को लिए अब एक चीज देखना भॉंगे टूप और पॉंचना और लोंगे यह केनीट कौ यह लंगेश शूट है क्योंकि इधर से आऊँगा तो लंगेश शूट फोलो किया एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो नमरींग कर दी उसके बाद देखना आगर मैं ब्रीज एड इंक्लूड ना करूँ तो इस साइड चार कार्बन है इस साइड तीन है और इस ब्रीज एड पे जीरो है इस ब्रीज पे जीरो है तो इनको डिसेंडिंग ओडर में लिखना है और टोटल नुँ एक्ग्जामपल देखना जिसको हम डेकलीण केता है इसका एक्जामपल देखना देखो वन टू थी फोर फाइव सिक्स किदर से चलो इस एक फ्यूसिंग पॉइट से दूसरे फ्यूसिंग पॉइंट पर आते हुए छटा नमबर ही मिलेगा एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस आप देखो इस साइड चार है इस साइड चार है और इस ब्रिज पे जीरो है तो यह दो रिंग है तो बाइसाइकलो फोर फोर जीरो और डेकेंड इसको डेका लिंग करते है ठीक है इस एक्जामपल को देखना अब आपको ब्रिज एड से ही चलना है ब्रिज एड से ही चलना है लेकिन थोड़ा सा रूल बतल जाएगा देखो वन ठीक है इदर से आऊँगा तो 1,2,3,4 और इदर से भी आऊँगा तो 1,2,3,4 मैं दो बार लिखता हूँ इसको देखना मैं ऐसे लिखता हूँ 1,2,3,4,5,6,7,8 और 1, डबल बॉंड,2,3,4,5,6,7,8 यहाँ पर देखना है डबल बॉंड को नंबर मिल रहा है यहाँ पर डबल बॉंड को नंबर मिल रहा है लोवेस टू तो लोवेस लोकेंड के इस आपसे डबल बॉंड को लोवेस नंबर देना पड़ेगा तू मिला यह ठीक है यह गलत है नाम लिखे अब दोरिंग है तो बाई साइकलो दोरिंग है तो बाई साइकलो ठीक है ब्रेकेट लगाया देखना इस सेट दो item है इस सेट दो item है और उपर ब्रिज पर गशम आई तो तू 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 ब्रिज हेड़ वाले यह ब्रिज हेड़ वाले कभी बी इस ब्रेकेट में इंकलूँड नी ओते इस बात को ढधान रखना और ऊसके बाद उसके बाद क्या निखोगे टोटल इसमें आठ एटम है, तो क्या लिखोगे, ओक्ट, आठ एटम के लिए, ओक्ट, और देखने हैं, एक कंपाउंड अनसैचुरेटिड है, तो ओक्टीन लिखोगे, ओक्टीन, इसके साथी साथी इस डबल बॉंड की लोकेशन, एड्रस मेंशन करना पड़ेगा, इसका इसका एड्रस है 2, तो ओक्ट टूइन, यह इस कंपाउंड का पूरा नाम हो गया, इस एक्जामपल को देखना, इस वाले को, देखो यह मैंने डबल बॉंड लिए, अब दोरींगे तो बाइस साइकलो, फिर से ब्रीजएड से ही स्टार्टिंग करनी है, लेकिन डबल बॉ 567 बाइसाइकलो एदर दो हैं एदर दो हैं और उपर ब्रीज़ पर एक है तो 221 उसके बाद टोटल साथ एक्टम है तो हैप्ट और हैप्ट के बाद टू पर डबल बॉंड और एप्ट टू इन ठीक है इस बात को ध्यान रखना अब बच्चों ये दो एक्जामपल देखना देखो हमें ब्रीज़ एड से स्टार्टिंग करनी है अगर मैं एदर से ब्रीज़ एड से स्टार्ट करो तो 123 नमर मिलेगा एदर से स्चूरू करो तो 1234 तो देखो इस सब्स्टिट्वेंट इसका भी ध्यान रखना पड़ेगा लोएस्ट लोकेंट के हिसाब से नम्बरिंग ब्रीज़ एड से ही मिलेगी लेकिन इस चीज़ के ध्यान रखना कि जब आप जब कोई भी सब्स्टिट्वेंट लग जाएगा तो उसको लोएस न अब इस कंपाउंट का नाम देखना दो रिंग है तो बाई साइकलो ठीक है अचा टोटल मैं नम्बरिंग करूं तब एदर टू एदर टू और ब्रीज पर वन तो टू टू वन ठीक है इसके बाद टोटल साथ एक्टम है तो हैप्टेन सेचुरेटिड है और इसके साथ ही देखो यह सबस्ट्रिटोंट को कहा डालता है प्रिफिक्स में तो टू पे ब्रोमो ऐसे लिखूंगा टू पे ब्रोमो टू ब्रोमो बाई साइकलो ठीक है अब इस एक्जामपल को देखना इस एक्जामपल में देखो मैं नम्बरिंग करता हूं यहां से नम्बरिंग करू बॉंड को सब भी second position मिलेगी और गुरुप को भी second को भी second position मिलेगी तो देखना one two three four five six seven eight इस तरीके से number देना है कि double bond को भी lowest number मिले substituent को भी lowest number मिले ठीक है तो prefix में क्या लिखूंगा देखना prefix में लिखूंगा two bromo two bromo लिख दिया इसके अलावब देखो माननों मैंने 5 पे एक नाइट्रो लगा दिया ठीक है तो two पे bromo हो गया five पे नाइट्रो हो गया ठीक है इसके बाद देखना दो रिंग है तो इस compound को मैं लिखूंगा by cyclo अब मैं bracket लगाऊंगा ब्रेकेट में नंबर लिखूंगा देखना इधर दो एटम है इधर दो एटम है और उपर भी दो हैं दो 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 ठीक है अब टोटल कितने एटम है आठ आठ के लिखूंगा ओक्ट डबल बॉंड कितने पर टू पर तो ओक्ट टू इन यह इस compound को हो गया पूरा नाब यह इस compound को हो गया पूरा नाब अब हम बचो नोमंकलेचर करेंगे spiro compounds का ठीक है spiro compound यह spirins क्या होता है ऐसे compound जिनमें एक sp3 advertised carbon atom जो है वो दो रिंग के बीच common होता है जैसे देखो यह दो रिंग है और यह बीच में जो carbon sp3 advertised है और यह इस रिंग में भी common है इस रिंग में भी ठीक है इनका नोमंकलेचर समझेंगे इनका नोमंकलेचर समझने के लिए देखना सबसे पहले एक example का इस्तेमाल करते है एकजामपल देखो यह एकजामपल लिया नम्बरिंग कहां से start करनी है देखना यह common carbon है दोनों रिंग में यह दोनों रिंग में common carbon है तो आपको इस common carbon के just next carbon से starting करनी है ठीक है देखो यहां से मैंने starting के वन तू थ्री फोर ठीक है नम्बरिंग करो पहले तो जो जिस का जो common carbon है उससे next नम्बरिंग करते हुए एक दो तीन फिर common carbon को चार और फिर अगली रिंग में पांच छे साथ ठीक है अच्छा यहां पे जो नम्बरिंग दोनों रिंग equal size की है तो किसी से भी numbering शुरू कर लो अगर दोनों रिंग equal size की नहीं है तो smaller size ring से numbering शुरू होगी जिस रिंग में number of carbon कम है उससे numbering शुरू होगी देखना है यहां तो दोनों equal है अच्छा यह दो रिंग है लेकिन यहां पे by cycle नहीं spiral word लिखा जाता है इस इसको दिखाने के लिए कि यह compound spiral है ठीक है spiral लिखा अच्छा फिर bracket लगाया है फिर bracket लगाया है अच्छा bracket लगाने के बाद देखना जो number of atoms है अगल equal है तो तो कोई दिक्कत ही नहीं है तीन-तीन लिख दिया अगर unequal है मानलो एक में 2 और एक में 4 यह एक में 2 और एक में 3 त तो हमें इनको ascending order बढ़ते हुए करम में लिखना है यानि 3-3 है तो कैसी लिख लो और अगर एक में 2 आए एक में 3 है तो आप ऐसे नहीं लिख सकते है पहले 3 को बाद में 2 को नहीं पहले आपको 2 लिखना पड़ेगा फिर 3 लिखना पड़ेगा अगले example में देखेंगे ले 10 ठीक है अगले example को देखना इसमें इस बात को हम समझेंगे कि number of carbon atom एक ring में ज़्याद है एक में कम है ठीक है तो जो छोटे size की ring है उससे नोमन कलेचर शुरू करें उससे numbering शुरू करें तो पहला ये दूसरा फिर common carbon पे गए 3,4,5,6 ठीक है चार किसी को भी दे लो कोई फ ठीक है अच्छा ये spiro compound है तो पहले spiro लिखा उसके बाद यहां पे 2 हैं यहां पे 3 है तो पहले 2 को लिखा फिर 3 को क्योंकि हमें ascending order में लिखना है क्योंकि हमें ascending order में लिखना है और total 6 atom है तो hex और compound saturated है तो एन ठीक है उसके बाद अगले example देखना इसमें मैंने substituent लगा तो देखना ये चार मेंबर ये पांच मेंबर रिंग की दिग और ये च् satisf Ding अगर तो नंबर कहांसे करोगे होगी यानि numbering small size ring से ही शुरू होगी substituent को कोई effect नहीं पड़ेगा तो देखना 1,2,3,4 अचा 5 पै इसके बाद मैं इदर जाओंगा तो देखना इदर जाओंगा तो 6,7,8,9 substituent को 9 नमबर मिलेगा और इदर जाओंगा तो substituent को 7 नमबर मिला है क्योंकि अब हमें lowest lock and follow करना पड़ेगा तो substituent को मैंने 7 दिया 9 नहीं दिया small size ring से numbering शुरू करना common atom आने के बाद common carbon पे आने के बाद substituent को lowest नमबर देने के ट्राइ करना इतनी बात समझाई आप देखना नाम देखना ये दो रिंग है तो spiral लिखा spiral compound है क्योंकि ठीक है इस रिंग में 4 atom है इस रिंग में 5 atom है तो 4 और 5 क्योंकि ascending order में लिखना है तो 4 को पहले 5 को बाद में total ये 10 atom है तो decane और 7 पे substituent है जिसको prefix में डालना है तो 7 पे chloro लिख दिया मैंने साथ पे chloro लिख दिया ठीक है इस अगले एक्जामपल को देखना देखो यहाँ पे मैंने OH लगा एक CL लगाया ये 5 मेंबर की दिंगे और ये 6 मेंबर की दिंगे आपको पता है smaller size ring से numbering शुरू करने पड़ेगी तो यहाँ से 1 शुरू करी है यहाँ से 1 शुरू करो यहाँ से 1 शुरू क्यों क्या तो कि यहाँ से 1 number शुरू करता हूं तो substituent OH को 2 मिलता है यहाँ से शुरू करता तो OH को 3 मिलता lowest low control लगेगा तो 2 दिया इसके बाद देखना 1,2,3,4,5 इसके बाद देखो 6,7 इधर दूँगा तो chloro 7 पर आएगा और इधर दूँगा तो 5,6,7,8,9 chloro 9 पर आएगा लेकिन हमे lowest low control करना पड़ता है तो 7 पर chloro अच्छा chloro को तो आप डालोगे prefix में ठीक है और OH को आप डालोगे suffix में क्यों OX एक functional group है वो suffix में OH के लिए क्लिए क्लिए लगाते है ओल लगाते है ठीक है तो मैं इसका नाम लेखता हूं देखना स्पाइरो क्योंकि यह स्पाइरो कंपाउंड है 7 chloro prefix में डालोगा तो 7 chloro 7 chloro spiral उसके बाद bracket लगाऊं ब्रेकेट में देखो इस रिंग में 4 carbon इस common वाले को include नहीं करना इस रिंग में 4 इस रिंग में 5 तो 4 5 क्योंकि यह ascending order में लिखता है 4 5 ठीक है उसके बाद टोटल का टोटल एटम कितने है 10 10 है तो deck 10 है तो deck 10 है तो deck ठीक है compound saturated है तो an in ठीक है पूरा नहीं लिख रहा an e नहीं लिख रहा क्यों नहीं लिख रहा बताऊंगा ठीक है deck in ठीक है इसके बाद इस suffix की position to pay all to all अच्छा एक चीज ज्यान देखना मैंने आपको कहा था an in का e हटा देते हैं जब बाद वाला जो नाम है उसमें a i e o u y से शुरुवात होती है तो यह बताया था ठीक है अगर बाद वाले नाम की शुरुवात a i e o u y से उत्ती है तो पहले वाले नाम में एन में से या इन में से या आइन में से ए हटा देते हैं ठीक है तो यह इस compound का नाम हो गया 7 chlorospiro four five decade two old एक और एक और एक्जामपल देखना बाइस साइक्लो कंपाउंड में आपने nine bbn का नाम सुना होगा nine bbn इसका structure बनाता हूंगा देखना यहां पर उपर बोरोन होता है बोरोन के बाद यहां पर तीन एटम होते हैं एक दो तीन और फिर एक दो तीन ऐसे ठीक है आला कि इसको थोड़ा सा और प्रोपर बनाऊंगा तुम्हें यह ऐसे होती है ओपर फिर बोरोन ठीक है और फिर ऐसे थोड़ी सी कर दो ठीक है अब देखना फिर से यह बाइसाइकलो कंपाउंड हो गया किस तरह का ब्रीज कंपाउंड हो गया आप देखने है यहां पर नमरिंग ह अफ़ी ब्रीज से करनी है one two three four five six seven eight nine और यहां पर ही और यह्ट्रोजन ओगता है ठीक है अब देखना इसका नाम देखना एक रिंग यह है इन तीन आटम को अटा दू तो यह वाली रिंग और इन तीन को अटा दू तो एक रिंग यह है ठीक है दो रिंग हो और दो रिंग ओगे तो इसको मैं क्या लिखू यह जो jeopard सपायरीव तो इंवे कारबनत है यहां पर बोरेंना है कुछ भी हो उससे मैंटर नहीं है कितने अटम है उससे मैंतर है तो देखना इधर तीन लिए ट्वा स sound देखना है क्यों डिसेंडिंब और में लिखता लिखना होता है कोदalter में लिखना होते है घटते क्रम में लिख दिया थीक है अब एक चीज देखना ये तो मैंने बाइसा एकलो 331 लिख दिया एक चीज ध्यान देना जब मैंने आपको यह एक्जाम्पल कराया था तो इसमें मैंने टोटल आपको साथ कारबन बताए थे 5-6-7 मैंने वहां पे थीक है इस रिन्ग में the Tutbreaking Iंघ मुझे इस बात से मतलब नही आई कि इस saturated के लिए अभी ये बात fix नहीं हुई अभी ये बात fix नहीं हुई कि 9 पे बोरा है 9 पे बोरे इन है क्यों देखना इतने नाम को इतने नाम के लिए मैं ये structure भी बना सकता हूं इतने नाम के लिए मैं ये structure भी बना सकता हूं ये structure भी बना सकता हूं तो मैं एक छोटी सी चीज और लिख दूँगा इस बोरेन के लिए आगे prefix में 9 बोरा और लिख दूँगा कि 9 पे बोरेन है ठीक है यह टो यह mention हो गया कि 9 पोजीशन पे बोरेन है और टोटल एटम नहीं है इसलिए 9 नहीं लिक्का इस 9 और लिखने का मतलब इसमें 8 तो врем और 9 जो एटम है 9 बोरेन है यानि एक किसका है बोरेन का है ऐसे 9 है ठीक है शोट फोर में देखना 9B बीबियन कहते हो तो 9 ये बी यहां से बी और यहां से एन तो इसका नाम नाइन बोरा बाइसाइकलो 33199 बीबियन अच्छा इसका नाम के लिखोगे सिर्फ इस नाइन बोरा को अठा दो बाइसाइकलो 33199 यह यहां पे 9 के 9 कार्बन है यहां पे 8 कार्बन और एक बोरेन है एक बोरेन को इंडिकेट करने के लिए आपने यहां पे 9 बोरा लिख दिया है जो ही do you can hear uh यह कुछ भीए होbly सकता है नि अप्रवार्व सकता है यहाँ पर बोरेट लिया सिलिकन हो सकता है ठीक है ओर नाइट्रोजन हो सकता है ठीक है तो। फॉस्वोरेट के लिए लिखेंगे फॉस्फवा वर्द बोरेन के लिए मैंने लिखा यहां पर बोरा वर्ड, सिलिकन के लिए लिखोगे सिला, नाइट्रोजन के लिखोगे अजा, ठीक है, इस तरीके से हम इसका नाम दे सकते हैं, यह कंप्लीट कंसेप्ट बच्चो, बाइसाइक्लो कंपाउंड्स के निमनक्लेचर का, जैसमें फ्यूस्ड, प्रेज्ड और स्पाइरो कंपाउंड्स हमने पड़े, बागी का नॉमनक्लेचर पड़ेंगे, हम नेक्स्ट क्लास में, थैंको इस्तुदेट्स.